आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप Airtel Mitra App एप्लीकेशन का यूज करके new postpaid SIM card activate कर सकते हो। तो अगर आप भी पोस्टपेड सिम एक्टिवेट करना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा कंप्लीटली वॉच करना। वीडियो पे आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मित्रा ऐप एप्लीकेशन के अंदर आपको लॉगिन होना है। लॉगिन होने के बाद पेज को ऊपर के स्क्रॉल करके न्यू पोस्टपेड एक्टिवेशन के ऊपर टैप करना है। यहाँ पर जैसे ही टैप करोगे उसके बाद डॉक्यूमेंट टैब के ऊपर टैप करना है। इस जगह पे यूआईडी कार्ड आधार को सेलेक्ट करना है। इस जगह पे आधार बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन को सेलेक्ट करना है। इस जगह पे वेरीफाई कस्टमर का ये बॉक्स यहाँ पर देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर ये जो बॉक्स है इस पर टिक करना है। पेज को थोड़ा सा ऊपर की स्क्रॉल करना है। इस जगह पे कस्टमर का आधार नंबर या वर्चुअल आईडी नंबर है तो वो यहाँ पर आप डाल देना। डालने के बाद यहाँ पर नीचे दो ऑप्शन शो करेगा, पहला टैप टू फेस स्कैन का ऑप्शन और दूसरा टैप टू फिंगर स्कैन का ऑप्शन। जो भी ऑप्शन का यूज़ करना चाहते हो वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना। मैं यहाँ पर टैप टू फेस स्कैन का यूज़ कर रहा हूँ तो मैं सिंपली इस पर टैप करूँगा और यहाँ पर कस्टमर का फेस को स्कैन कर लूँगा। फेस स्कैन होने के बाद नीचे यहाँ पर कस्टमर लाइव फोटो लेना है, वाइट बैकग्राउंड में पलक झपका कर लाइव फोटो ले लेना। यहाँ पर कस्टमर का डिटेल आ जाएगा, जैसे कि कस्टमर का नाम, कस्टमर का फादर नेम, यहाँ पर कस्टमर का यहाँ पर अल्टरनेट नंबर डालना है तो यहाँ पर कस्टमर का अल्टरनेट नंबर डाल देना। पर्सन विद डिसेबिलिटी का ऑप्शन है यहाँ पर देखने को मिलेगा तो यहाँ पर नो करना। उसके बाद इस जगह पे यहाँ पर नया सिम चेक करने के लिए यहाँ पर इस जो बिंदु बिंदु नौ वाला है यहाँ पर टैप करना। नौ बिंदु के ऊपर टैप करोगे तो यहाँ पर आपके सामने लोडिंग लेगा और आपको यहाँ पर शो करेगा टेन मोबाइल नंबर, तो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना। जो भी आपको मोबाइल नंबर पसंद आता है उस पर टैप करना और यहाँ पर नेक्स्ट रिसीव कर लेना। रिसीव करके उसके बाद यहाँ पर रिसीव हो जाएगा आपका नंबर सक्सेसफुली। यहाँ पर आपको जो है प्लान के ऊपर टैप करना है और यहाँ पर आपको प्लान सेलेक्ट कर लेना है, इस पर टैप करके और यहाँ पर डन कर देना है। तो यहाँ पर मैंने डन कर दिया। उसके बाद यहाँ पर सिम नंबर मांगा जाएगा तो आप मैनुअली फिल कर लेना। और अगर यहाँ पर स्कैन लेता है आपका सिम कार्ड का जो क्यूआर कोड होता है तो उसे स्कैनर वाले ऑप्शन पर टैप करके यहाँ पर सिम कार्ड का क्यूआर कोड को स्कैन कर लेना। यहाँ पर सिम कार्ड नंबर लोड हो जाएगा। पेज को ऊपर की स्क्रॉल करना, यहाँ पर नीचे आना, नीचे यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एग्जिस्टिंग काउंटिंग, सेलेक्ट के ऊपर टैप करके यहाँ पर जीरो को सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद आपको यहाँ पर थोड़ा सा पेज को ऊपर स्क्रॉल करना, जो भी अल्टरनेट नंबर आपने दिया है उस पर टैप करके सेलेक्ट कर लेना। यहाँ पर सेलेक्ट करना है सेल्फ एम्प्लॉयड, इस जगह पर सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद थोड़ा सा पेज को ऊपर स्क्रॉल करके इस जगह पे ईमेल आईडी नंबर मांगा जाएगा तो ईमेल आईडी नंबर इस जगह पे डाल देना। उसके बाद यहाँ पर आपको पेज को ऊपर स्क्रॉल करना है, यहाँ पर फैमिली डिटेल्स आएगा तो यहाँ पर डालना चाहते हो डालना यस करके, नहीं तो नो करना। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा पेज को ऊपर स्क्रॉल करना, इस जगह पे बॉक्स पे टिक करना। उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा पेमेंट डिटेल्स, अगर डालना चाहते हो तो डालना, नहीं तो यहाँ पर नीचे नेक्स्ट कर देना। नेक्स्ट करते ही आपके सामने अगला पेज ओपन होकर आएगा। इस जगह पे जीएसटी कोड और यहाँ पर पैन कार्ड मांगा जाएगा, अगर है तो डालना, नहीं तो नेक्स्ट कर देना। नेक्स्ट करते ही आपके सामने कुछ अगला पेज इस तरह का शो करेगा। डिक्लेरेशन बाय कस्टमर का ये जो बॉक्स है इस पर टिक करना और पेज को ऊपर की स्क्रॉल करना। स्क्रॉल करते ही आपको यहाँ पर नीचे आना है। नीचे आपको एक बॉक्स देखने को मिलेगा, जैसा कि आप देख सकते हो। तो यहाँ पर डिक्लेरेशन बाय बॉस का ये जो बॉक्स है इस पर टिक करना और नीचे यहाँ पर फेस ऑथेंटिकेशन वाला ऑप्शन पे टैप करके टैप टू फेस स्कैन कर लेना यहाँ पर रिटेलर का। उसके बाद नीचे सबमिट करना है। सबमिट करते ही आपका कैप अपलोड हो जाएगा और यहाँ पर कैप नंबर आ जाएगा, मोबाइल नंबर आ जाएगा। यहाँ पर रिटेलर का एमपिन डाल के यहाँ पर रिचार्ज करना सबमिट करके, और नहीं तो आप स्किप करके बाद में भी एफआर कर सकते हो। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप यहाँ पे पोस्टपेड सिम एक्टिवेट कर सकते हो एयरटेल का।